हाय एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सलीम और आज मैं आपको बताने वाला हूं तीन ऐसे लाजवाब नुस्खों के बारे में जो कि आपके लीवर के अंदर जमा सारी की सारी गंदगी को साफ करके उसको एकदम फिट और हेल्दी बना देंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन तीनों चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, लीवर हमारी बॉडी का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑर्गन है, लेकिन लीवर के अंदर ये टॉक्सिन्स आखिर आते कहाँ से हैं? देखिए, जो भी कुछ खाना पीना हम खाते हैं वो सभी चीज़ों के अंदर कुछ अच्छी चीज़ें होती हैं, कुछ बुरी चीज़ें होती हैं, कुछ टॉक्सिन्स भी होते हैं, कुछ न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं। जब हम कोई खाना खाते हैं तो उसका डायरेक्ट इफेक्ट हमारे लीवर के ऊपर पड़ता है। हमारा लीवर ही मेन वो ऑर्गन है डाइजेस्टिव सिस्टम का जो कि खाने के अंदर से अच्छी चीज़ों को रोकता है और बुरी चीज़ों को शरीर से बाहर निकालने का काम करता है। अगर हम अपने खाने में ज़्यादा बुरी चीज़ें लेना शुरू कर देते हैं, ज़्यादा प्रोसेस्ड फूड्स लेने शुरू कर देते हैं, साफ़ सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं या गलत उल्टे सीधे टाइप के ढाबे पे कहीं खाना खा लिया या कोई गंदा पानी पी लिया, तो इन सभी चीज़ों की वजह से क्या होता है कि over the period of time हमारे लीवर के अंदर टॉक्सिन्स जो हैं वो जमा होने शुरू हो जाते हैं, क्योंकि लीवर की अपनी एक लिमिट है इन टॉक्सिन्स को निकालने की बॉडी से। तो अगर आप ज़्यादा इस तरह की चीज़ें लेंगे तो उसकी वजह से धीरे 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 ये चीज़ें हमारे लीवर के अंदर जमा होनी शुरू हो जाती हैं। और इसी वजह से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम अपने लीवर को पीरियोडिकली डिटॉक्सीफाई करते रहें, ताकि ये जो टॉक्सिन्स हमारे लीवर में जमा हो गए हैं ये हमारी बॉडी से फ्लश आउट होते रहें और लीवर सही तरीके से काम करता रहे। तो इसी डिटॉक्सिफिकेशन के लिए आज जो तीन नुस्खे मैं आपको बताने वाला हूँ ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये तीनों ही चीज़ें पूरी तरह से नेचुरल हैं, हर्बल हैं और इनका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और बहुत ही तेज़ी के साथ ये आपके लीवर को हेल्दी बनाकर उसको डिटॉक्सीफाई करने में आपकी मदद करते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा लीवर को डिटॉक्सीफाई करने के लिए, वो एक ऐसी चीज़ है जो कि आसानी से हमारे किचन्स में मिल जाती है दोस्तों। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ हल्दी के बारे में। हल्दी यानी कि टर्मरिक एक बहुत ही अच्छी ऐसी हर्ब है जिसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती हैं। हल्दी का जो मेन इंग्रेडिएंट है जिसको बोलते हैं करक्यूमिन, ये साइंटिफिकली पाया गया है स्टडीज़ में कि इसके अंदर इतनी बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि ये आपके लीवर के अंदर जो ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस होती है, यानी फ्री रेडिकल्स के कारण से जो लीवर की सेल्स में डैमेज होती है, उसको प्रोटेक्ट करने का काम करती है और आपके लीवर को हेल्दी बनाती है। इसके साथ साथ हल्दी हमारी बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन्स जमा हो जाते हैं या हमारे लीवर के अंदर जो गंदी चीज़ें जमा हो जाती हैं या शराब पीने की वजह से जो हमारे लीवर के अंदर टॉक्सिसिटी हो जाती है, इन सभी चीज़ों को काउंटर करने का भी काम करती है। और इसके साथ साथ लीवर के चारों तरफ जो एक्सेस फैट जमा हो जाता है, जिसको हम लोग fatty liver बोलते हैं, उसको भी कम करने का काम करती है हल्दी। तो ओवरऑल एक बहुत ही बढ़िया हर्ब है जिसको आप रेगुलरली इस्तेमाल कर सकते हैं। हल्दी को इस्तेमाल करने के लिए आपको क्या करना है, आपको एक ग्लास गुनगुना पानी लेना है और इस एक ग्लास गुनगुने पानी में आपको आधा चम्मच हल्दी डालनी है।
और इसके साथ साथ दूसरी चीज़ जो आपको इसमें डालनी है वो है एक चुटकी काली मिर्च। अब ये काली मिर्च क्यों डालते हैं? काली मिर्च एक्चुअली इसलिए डालते हैं क्योंकि काली मिर्च हमारी बॉडी के अंदर हल्दी का जो एब्जॉर्प्शन होता है उसको बढ़ा देती है। तो ये आपको तीन चीज़ें मिलानी है एक जगह, पानी, हल्दी और काली मिर्च। इन तीनों चीज़ों को मिला के आप सुबह सुबह खाली पेट अगर रोज़ाना लेते हैं तो सिर्फ चौदह दिनों के अंदर ये एक मिरेकुलस इफेक्ट आपको देगी और आपका जो लीवर है वो हेल्दी बनना शुरू हो जाएगा। दूसरे नुस्खे में आपको लेना है आंवला और करेला। आंवला जैसा कि आप लोग जानते हैं विटामिन सी का एक बहुत ही रिच सोर्स है और विटामिन सी एक बहुत ही बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट होता है, यानी ये हमारे लीवर की सेल्स को ऑक्सीडेटिव डैमेज से, फ्री रेडिकल डैमेज से बचाता है। इसके साथ साथ आंवला डाइजेशन को भी इंप्रूव करता है, लीवर के एंजाइम्स को भी बूस्ट करता है, लीवर फंक्शनिंग को भी बढ़ाता है और लीवर की सेल्स को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। आंवला एक डिटॉक्सीफायर भी होता है जो कि हमारी बॉडी के अंदर मौजूद टॉक्सिन्स को बॉडी से फ्लश आउट करने का काम करता है। करेले की अगर मैं बात करूं तो करेला हमारे लीवर के अंदर सूजन को कम करता है, एक एंटीऑक्सीडेंट का काम करता है और अगर आप ज़्यादा अल्कोहल लेते हैं तो उसकी वजह से होने वाली टॉक्सिसिटी को दूर कर देता है। इसके साथ साथ करेला भी लीवर के चारों तरफ मौजूद फैट को कम करता है और लीवर सेल्स को हेल्दी बनाने का, डाइजेशन को इम्प्रूव करने का काम करता है और ब्लड को प्यूरिफाई करने का भी काम करता है। अब इस नुस्खे को आपको कैसे इस्तेमाल करना है ये समझ लीजिए। आपको एक ग्लास गुनगुना पानी लेना है और उस एक ग्लास गुनगुने पानी में आपको मिलाना है दो टेबल स्पून आंवले का रस और दो टेबल स्पून करेले का रस। इस ड्रिंक को, इस जूस को आपको लेना है दोपहर का खाना खाने से करीब एक घंटा पहले। खाना खाने से पहले लेने की वजह से क्या होगा कि इन जूसेस का जो एब्जॉर्प्शन और इफिकेसी है आपकी बॉडी में वो बढ़ जाएगी। तीसरी रेमेडी जो कि आपको इन चौदह दिनों के दौरान इस्तेमाल करनी है वो है लहसुन यानी कि गार्लिक। लहसुन भी एक बहुत ही बढ़िया चीज़ है। इसके अंदर आपको दो कंपाउंड्स मिलते हैं मेनली, एक होता है सेलेनियम और एक होता है एलिसिन, और ये दोनों ही कंपाउंड्स हमारी बॉडी के अंदर से टॉक्सिन्स को एलिमिनेट करने का काम करते हैं। इसके साथ साथ लहसुन भी एक बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट है, फ्री रेडिकल डैमेज को रोकता है और इसके साथ साथ जो लिवर फैट होता है उसको भी कम करने का काम करता है। लहसुन को इस्तेमाल करने के लिए आपको रात को सोते समय लहसुन की दो कलियां कच्ची चबाकर खानी होती हैं। अगर आप चबाकर नहीं खा पाते हैं, आपको बहुत ज़्यादा टेस्ट तेज़ लगता है, तो उस केस में आप इसको कुचल कर, किसी खरल के अंदर कुचल कर उसका पेस्ट बना के उसको भी डायरेक्टली पानी से आप निकल सकते हैं, या फिर इसके आजकल मार्केट में सप्लीमेंट्स भी आ रहे हैं या पाउडर्ड फॉर्म में भी आ रहा है, तो उस फॉर्म में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, उनसे भी आपको इतने ही बेनिफिट्स मिलेंगे। इन तीन रेमेडीज़ के साथ साथ अगर आप कुछ एडिशनल चीज़ें भी ऐड कर लेते हैं तो उससे आपको और भी ज़्यादा फास्ट रिजल्ट्स मिल सकते हैं। अगर आप इन रेमेडीज़ के साथ रोज़ाना एक या दो कप ग्रीन टी ले लें तो उससे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे और आपका जो प्रोसेस है और ज़्यादा स्पीड अप हो जाएगा। इसके साथ साथ एक आयुर्वेदिक मेडिसिन आती है Qualiv-Z के नाम से, तो अगर आप इस मेडिसिन को भी साथ में ले लेते हैं सुबह शाम दो दो चम्मच, तो इससे भी आपको काफ़ी ज़्यादा मदद मिलेगी अपने लीवर को डिटॉक्सीफाई करने में और उसके हेल्थ को इम्प्रूव करने में।
Qualiv-Z के अंदर आपको करीब पंद्रह आयुर्वेदिक जड़ी बूटियाँ मिलती हैं और पूरी प्योरिटी के साथ मिलती हैं, तो इसको भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको परचेस करने का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके साथ साथ आपको भरपूर नींद लेनी होती है, स्ट्रेस से आपको दूर रहना होता है, आपको अच्छा फूड लेना होता है, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और ग्रीन सैलेड आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेनी होती है। ये कुछ ऐसी नेचुरल चीज़ें हैं दोस्तों जो कि आप रेगुलरली भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पीरियोडिकल अपने लीवर को डिटॉक्सीफाई करना चाहते हैं तो सिर्फ चौदह दिन इन चीज़ों को ज़रूर आप फॉलो करिए एंड I am sure कि विद इन फोर्टीन डेज आपको काफ़ी अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेंगे और आपका लीवर आपको thank you ज़रूर बोलेगा। मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने आज कुछ ना कुछ नया भी ज़रूर सीखा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे एक लाइक ज़रूर दीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करिए ताकि सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा चाहता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा आपसे इसी चैनल पर एक नई बहुत ही बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.